शास की कायलाइवा भावनों में उर्जा सन रक्षन के जाने को लेकर उर्जा सन रक्षन पर अर्ध दिवसी जागरूपता कायरेशाला का आईजन किया गया इसमें दिरुपी संभाग आयुक्ति व क्रेडा के सदस्य सहीन जिले के विभी भाग के प्रमुख और करमचारी शा मालवी नगर दुर्ग में किया गया जिसमें जिले की विभी नभी भागों के विभाग प्रमुक एवं कर्मचारी प्रस्थित रहे उक्त कायक्रम में अपनी भागिदारी सुनिश्चित करती हुए उर्जास अंडक्षन की संबंद में आवशक जानकारियां प्राप्ति की ग गौतलबे की विजय साहू सदस्थिक रेड़ा रायपूर की द्वारा सभी कायरा भवन में उर्जास अंडक्षन की जाने की आनेवारेता पर जोड़ दिया गया एवं जिवाश्म इंधन की समीती उप्रप्तिता पर भी चिंता व्यक्त की गई साथी भविश्य में जिवाश्म इंधन से उर्जा बनाया जाने पर अधिक लागात आने तथा पर्यवरन पर विप्रित प्रभाव पढ़ने की विशय पर अवगत कराई गया वहीं महादेव कावरे संभाग आयुक्त दुर्ग के द्वारा अपने उद्भोधन में अक्ष कारिक डीटा की आधार पर बताया कि इनिवर इनर्जी की लागत लगभग 15 पैसे पर यूनिट आ रही है यदि महेंगाई के इस दोर में आज हम इनिवर इनर्जी का उपयोग जादा से जादा उपयोग करें तो निसंदी परेवरन सुरक्षा के साथ ही आर्थिक मंदी को क कम करने में युगदान दे सकते हैं वने उपस्तित अधिकारियों का अउगत कराया कि संबाग अंतरगत समस्त शास की भवनों पर उर्जास अंभुषन अधिनयम की अंतरगत नेयमों का पाल्याण करते हुए विभाग उर्जास अंभुषन के लिए कटिबद्ध है प्रेन ACN News के लिए दुर्गसे नसीम फारुगी की रिपोर्ट